जन्म कुंडली अध्ययन, ये जो जन्म कुंडली आपके सम्मुख है, ये जन्म कुंडली एक 24 वर्षीय युवती की है। ये जन्म कुंडली मुझे दरभंगा बिहार से भेजी गई है। समस्याएं वो मैं पहले आपको आपके सम्मुख रख दूं ताकि आप ग्रहों पर फिर समझ सकें उन परिस्थितियों को। सबसे पहले तो इस जातिका का यानी इस लड़की का अपनी मां के साथ कभी भी बेहतर संबंध नहीं रहा। दूसरा, पढ़ाई के क्रम में 2-3 बार इस लड़की का प्रेम संबंध हुआ, लेकिन वो सारे के सारे संबंध टूटते चले गए। आज घर परिवार विवाह के लिए प्रयासरत है, लेकिन कहीं भी बात नहीं बन पा रही है। तो इस लड़की का जो मूल प्रश्न है वो यही है कि विवाह को लेकर के मेरे घर वाले बहुत परेशान हैं, क्या मेरा विवाह कैसे होगा, क्या करना चाहिए मुझे, क्योंकि कहीं भी बात नहीं बन पा रही है। आइए इस लड़की की जन्म कुंडली में हम विवाह का ये जो प्रश्न है और क्यों इसको प्यार में धोखा खाना पड़ा और मां के साथ संबंध क्यों अच्छा नहीं है, इन सारे प्रश्न, प्रश्नों का हल इस लड़की की जन्म कुंडली में हम लोग तलाशते हैं। देखिए, जन्म कुंडली कन्या लग्न की है, 6 नंबर से प्रारंभ हो रही है, अर्थात कन्या लग्न, मिथुन और कन्या, इन दोनों राशियों के स्वामी कौन? बुध। इस कुंडली में एकादश स्थान में, जहां पर आप इस कुंडली में 4 नंबर देख रहे हैं, कुंडली का एकादश स्थान आय का भाव, लग्नेश आय भाव में। हम लोग मूल 3 विषयों को आपके सम्मुख मैंने रखा, तो इन तीनों विषयों के लिए क्रमशः 3 जगहों पर चलना चाहिए। पहले मां के साथ संबंध, तो कुंडली का चतुर्थ स्थान, जहां पर आप इस कुंडली में 9 नंबर देख रहे हैं, कुंडली का यह चतुर्थ स्थान है मां का घर। इस भाव 9 नंबर का मतलब धनु राशि, धनु मीन दोनों राशियों के स्वामी हैं बृहस्पति। तो बृहस्पति जो मां के घर के मालिक हैं और विपरीत लिंग, यानी कि अगर लड़की की कुंडली है तो पुरुष सुख, यानी कुंडली का सप्तम स्थान, तो धनु और मीन, 12 नंबर का मतलब मीन राशि, इन दोनों राशियों के स्वामी बृहस्पति बैठे तो सूर्य के घर में हैं, परंतु कहां? विनाश भाव में, जहां पर आप इस कुंडली में ये 5 नंबर देख रहे हैं, कुंडली का 12वां स्थान, द्वादश स्थान। अब हम लोग सबसे पहले मां की परिस्थितियों पर नजर डाल लेते हैं। तो मां के घर में बैठा राहु, जो मां के साथ संबंध को विच्छेद कराता है, राहु और केतु का काम क्या है? विच्छेद कराना, मां के साथ संबंध को विच्छेद कराएगा। दूसरा, मां के घर का जो मालिक यानी मां का जो कारक है, मां के घर का मालिक तो विनाश के भाव में चला गया यानी बारहवें घर में, मां का जो कारक है वो चंद्रमा वैसे तो उच्च का होकर के इस कुंडली में बैठा हुआ है। जरा ध्यान से समझिए इस कुंडली को, जहां पर आप इस कुंडली में ये दो नंबर देख रहे हैं कुंडली का भाग्य स्थान, यहां पर चंद्र मंगल की युति लक्ष्मी योग और चंद्रमा यहां पर उच्च का होकर के बैठा हुआ है। एक तथ्य जो सबसे ज्यादा विचारणीय है, इस जातिका का कहना है, इसकी मां का नहीं कहना है यह बात, इस जातिका का कहना है कि मेरी मां के साथ मेरे संबंध ठीक नहीं रहते। तो क्या मां के घर में निश्चित रूप से राहु बैठा है जो मां से संबंध विच्छेद कराता है, मां के घर का मालिक विनाश भाव में है, लेकिन चंद्रमा और गुरु एक दूसरे से चतुर्थ और दशम का संबंध गजकेसरी योग, चंद्रमा यहां उच्च का होकर के बैठे हुए हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि जातिका की मां उसको सही मार्ग बताती हो और इसके चलते ये जातिका मां के साथ टेंशन करना, उसके बताए मार्ग पर न चल करके रोज जिद करना, अपनी बात करना, और मां, कोई भी मां अगर अपने बच्चे को गलत राह पर चलती देखेगी तो निश्चित रूप से वो अपने बच्चे के खिलाफ होगी, निश्चित रूप से वो बच्चा उसका, उसका सबसे प्यारा है, लेकिन प्यारा होने के बावजूद कभी भी कोई मां क्या चाहेगी कि उसका बच्चा गलत मार्ग पर जाए? तो हो सकता है ऐसी स्थिति बन रही हो कि ये जातिका गलत मार्ग पर चल रही हो और जिसके चलते, जैसा कि इसने खुद स्वीकार किया कि कम से कम तीन प्रेम संबंध हुए लेकिन तीनों के तीनों टूट गए, तो क्या ये बात मां से छुपी होगी? और मां तो वैसे भी बच्चों की आंखों को देख करके भांप जाती है, हाव भाव भाव को देख करके भांप जाती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि शत प्रतिशत ये जातिका भले न कहे, लेकिन बात यही है कि मां सही मार्ग दे रही होगी जिसके चलते मां के साथ संबंध खराब होना जायज है, हो रहा होगा। अब आ जाते हैं सप्तम स्थान पर प्रेम का संबंध क्यों टूटा। प्रेम के लिए कुंडली के पंचम स्थान से विचार किया जाता है, क्योंकि भावनाओं का जो विचार है, प्रेम एक भावना है, तो इस भावनाओं के लिए कुंडली के पंचम स्थान को देखना चाहिए। जहां पर आप इस कुंडली में दस नंबर देख रहे हैं, वहां पर शनि स्वराशिस्थ बैठे हुए हैं। मकर, मकर और कुंभ, इन दोनों राशियों के स्वामी स्वराशिस्थ, केवल स्वराशिस्थ ही नहीं, वरन वक्री होकर के भी बैठे हुए हैं। मुझे ऐसा लगता है कि इस जातिका ने कई जगह पर अपनी गलतियों के चलते ही, चाहे वो प्रेम संबंध हो, अपनी सोच, क्योंकि कन्या लग्न की स्त्रियां, अगर स्त्री, मैं फिर से दोहरा दूं कि एक एक छोटी बातों को लेकर के कभी भी अपनी कुंडली से गलत अर्थ न निकाले, क्योंकि एक सूत्र से कभी भी कुंडली को अगर आप देखेंगे तो निश्चित रूप से आप उसका गलत ही परिणाम निकालेंगे और नुकसान में जाएंगे। कन्या लग्न की अगर स्त्री हो तो बहुत खूबसूरत होती है, क्योंकि पहले तो कन्या लग्न और जो कि स्त्री का कारक है, और अगर वो कन्या लग्न की स्त्री हो जाए तो बहुत खूबसूरत होगी। लेकिन यहां हुआ क्या, शुक्र बारहवें घर में बैठा है। शुक्र कौन है? ऐश्वर्य, भोग। अब वो शुक्र जाकर के बारहवें घर में बैठा, चंद्रमा कैसा है? तो उच्च का है। चंद्रमा उच्च का होकर के बैठ गया तो इसका मतलब जातिका जातिका का मन कभी स्थिर न रहना और हमेशा चाहे इससे जो भी जुड़े, कई सारी बातें हैं, मैं किसी के निजी जीवन पर आरोप नहीं लगाना चाहता, लेकिन ऐसा समाज में हो रहा है। कई बार लड़कियां, कई बार लड़के भी लड़कियों को बुद्धू बना करके उनका नुकसान कराते हैं, उनके पैसे ठगते हैं, वैसे लड़कियां भी करती हैं। तो कहीं ऐसा ही तो नहीं कि इस भाव का मालिक या लड़के इसके साथ बहुत दिनों तक न टिक पाए, जिसका सीधा सा कारण कि सप्तम स्थान का मालिक, क्योंकि भावना प्रेम संबंध का जो क्षेत्र है वो तो कुंडली में बहुत श्रेष्ठ है। फिर ऐसा होने का कारण यह हुआ, जातिका को वर्तमान में गुरु की महादशा चल रही है, वो भी श्रेष्ठ था। तो धोखा का कारण तो मुझे ऐसा लगता है कि इसकी सोच, इसकी चपलता, इसकी चंचलता ने ये सारी स्थितियां उत्पन्न की, और शायद यही कारण रहा होगा कि मां को जब ये सब कुछ पता चलता होगा उसके चलते मां के साथ भी संबंध खराब। अब हम लोग आ जाते हैं विवाह पर, जो इस लड़की का प्रमुख प्रश्न है कि घर परिवार प्रया, प्रयासरत है पर हो नहीं रहा है। तो सप्तम स्थान यानी कि जहां पर आप इस कुंडली में बारह नंबर देख रहे हैं, यहीं से विवाह के बारे में विचार किया जाता है। तो सप्तम स्थान के मालिक की ही महादशा चल रही है, यानी गुरु की महादशा चल रही है। राशि इस जातिका की वृष है और गोचर से बृहस्पति अगस्त 2016, 11 अगस्त 2016 को पंचम स्थान में आएंगे और पंचमस्थ बृहस्पति विवाह कराते हैं। तो अगर घर परिवार प्रयास कर रहा हो तो निश्चित रूप से अगस्त 2016, 11 अगस्त 2016 के बाद और सितंबर 2017 तक विवाह के लिए आप लोग प्रयास करें तो निश्चित रूप से विवाह से संबंधित समस्याएं जो हो रही है उसका निदान हो सकेगा। देखा जाए तो इस कुंडली में शनि से अगर आप देखें तो दक्षिण पश्चिम और गुरु से देखें तो उत्तर और पूर्व, यानी चारों दिशाओं का संबंध बन रहा है। अतः इस तरह की दिशाएं उन्हीं जातकों की कुंडलियों में बनती है जो विवाह को लेकर के उहापोह की स्थिति में रहते हैं। कभी उनका मन करता है हम प्रेम विवाह करेंगे, फलाने के साथ करेंगे, माता पिता कहीं और सोच रहे होते हैं, अतः इस अवस्था में उहापोह की स्थिति दिखाती है। तो यहां पर विवाह को लेकर के काफी परेशानियां हो रही हैं और होने वाली हैं, परंतु योग 11 अगस्त 2016 के बाद आ रहा है, बृहस्पति की महादशा चल रही है और अगर इस महादशा का लाभ लिया जाए तो निश्चित रूप से विवाह से संबंधित जो समस्या है उसका निदान किया जा सकेगा। तो मेरा मेरी जो राय है उस राय में यही है कि उपवास का जो नियम है कि फलाहार एक बार दिन में कुछ भी लेना, फिर दिन भर कुछ ना खाना, अपने आप को तपाना, तो इन नियमों का पालन करिए। चौदह बृहस्पति करना होता है एक सही जानकार ब्राह्मण से, व्यक्ति से जानकारी लेकर के, और तब बृहस्पति का व्रत प्रारंभ करिए, निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। आपकी कुंडली में विवाह का योग आने वाला है, समय रहते एक मुहूर्त दिखा करके बृहस्पति का व्रत प्रारंभ करिए। सितंबर 2017 तक विवाह का योग रहेगा।
विवाह बृहस्पति का व्रत जैसे ही आप प्रारंभ करेंगी आपको उसका लाभ मिलेगा। तांबे की ताबीज में विवाह विघ्न नाशक नृसिंह और अपराजिता का कवच बना करके गले में धारण करिए, आपको सफलता मिलेगी। और अंत में याद रखिए कि मां बाप से ज्यादा कोई भी आपका हितैषी नहीं हो सकता। अगर आपके मां बाप आपके अपने नहीं हुए तो इस दुनिया में कोई भी आपका अपना नहीं है। सो ये बात अपने दिमाग से निकालिए कि आपकी मां आपके विपक्ष में है, उनका आपसे नहीं बनता। कहीं ना कहीं आपकी कमियों को दूर करने के लिए हो सकता है वो ऐसा रुख अपनाती हो और आपको लगता हो कि मेरा मां के साथ संबंध अच्छा नहीं रह रहा है। तो जैसा कि मैंने बृहस्पति व्रत का नियम बताया उसका पालन करिए, कवच जो मैंने बताया वो धारण करिए, निश्चित रूप से विवाह की स्थिति इस वर्ष के लास्ट में और अगले वर्ष में बन जाएगी। तो ये थी एक 24 वर्षीय युवती की जन्म कुंडली जिसका मैंने आपके सम्मुख अध्ययन किया। यदि आपके भी जीवन में कुछ इसी प्रकार की समस्याएं चल रही हों तो आइए हम आपकी जन्म कुंडली का अध्ययन करेंगे और फिर उसका निदान आपको बताएंगे। तो पुनः हाजिर होऊंगा ऐसी ही नई जन्म कुंडलियों को लेकर के। हो सकता है वो जन्म कुंडली आप में से ही किसी एक व्यक्ति विशेष की हो। तब तक मुझे मेरी वाणी को विराम देने की इजाजत दीजिए। नमस्कार।